हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस चैनल पर एक बार फिर से। दोस्तों आज हम लोग एक नया phrase सीखेंगे। दोस्तों जैसे कि आपको पता है कि हम लोग पर डे एक नया phrase सीखते हैं जो हमारे स्पीकिंग को काफ़ी हेल्प करता है, उसको स्ट्रांग बनाता है दोस्तों। तो दोस्तों जैसे मान लीजिए मैं आपसे कहूँ, अगर मुझे दिल्ली जाना भी पड़ा तो मैं जाऊँगा, अगर मुझे उससे बात करनी भी पड़ी तो मैं करूँगा, अगर मुझे कॉलेज में पाँच घंटे पढ़ना पड़े तो मैं पढ़ूँगा। दोस्तों इस तरह के सेंटेंस आप हिंदी में तो बोल सकते हैं, लेकिन इंग्लिश में कैसे बोलेंगे दोस्तों, इसी से रिलेटेड हम लोग आज phrase सीखेंगे कि आखिर इसको इंग्लिश में कैसे बोलें। तो चलिए दोस्तों देखते हैं हम कुछ सेंटेंस के माध्यम से इसके यूज़ क्या हैं। दोस्तों हमारा पहला सेंटेंस है, अगर मुझे अगर मुझे वहाँ जाना भी पड़े तो मैं जाऊँगा। अगर मुझे वहाँ जाना भी पड़ा तो मैं जाऊँगा। दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं जो पढ़ा लिखा हुआ है, ये पढ़ा, इसको आपको कट करना है, ये नहीं होगा, यहाँ पर होगा पढ़ा, जहाँ पढ़ा लिखा हुआ है इसको पढ़ा होगा, यहाँ पर आप पढ़ा कर लीजिए, तो बाकी सब सही है। तो अगर मुझे वहाँ जाना भी पड़ा तो मैं जाऊँगा, even if I have to go there, इसका जो phrase होता है दोस्तों, even if I have to, उसके बाद जो भी वर्ब है उसको लिख देना है। जैसे मैंने कहा अगर मुझे वहाँ जाना भी पड़ा, तो जाना वर्ब है इसीलिए हमने गो लगा दिया। अगर मुझे खाना तो ईट लगा देते, नहाना तो बात, जो भी होगा वहाँ पर हम वर्ब लगा देंगे। तो अगर मुझे वहाँ जाना भी पड़ा, even if I have to go there, तो मैं जाऊँगा, I will. अब दोस्तों I will के बाद आप चाहें तो गो का इस्तेमाल कर दीजिए और चाहें तो ना भी करें। जैसे even if even if I have to go there, यदि मुझे वहाँ जाना भी पड़ा, I will go, तो मैं जाऊँगा। और अगर आप विल के बाद गो का प्रयोग नहीं करते तो भी वो सेंटेंस आपका सही रहेगा। अगर मुझे वहाँ जाना भी पड़ा तो मैं जाऊँगा, even if I have to go there I will, I will, मैं जाऊँगा। दोस्तों एक और सेंटेंस देखते हैं, अगर मुझे उसे डांटना भी पड़ा तो डांटूंगा। अगर मुझे उसे डांटना भी पड़ा तो डांटूंगा। Even if I have to scold him, scold का मतलब होता है दोस्तों, स्कोल्ड का मतलब होता है डांटना।
Even if I have to scold him I will. अगर मुझे उसे डांटना भी पड़ा, even if I have to scold him I will, तो मैं डांटूंगा। यहाँ भी आप वैसा ही कर सकते हैं, अगर विल के बाद चाहे तो स्कोल्ड एक बार पुनः लगा सकते हैं, लेकिन अगर ना भी लगाएं तो भी चलेगा, क्योंकि स्पीकिंग में सब कुछ चलता है। अगर मुझे उसे डांटना भी पड़ा तो डांटूंगा। Even if I have to scold him I will. तो दोस्तों इस तरह के सेंटेंस आप और भी बना सकते हैं और उसकी प्रैक्टिस कर सकते हैं, जो आपकी इंग्लिश स्पीकिंग को काफ़ी स्ट्रांग बनाता है। दोस्तों मैंने यहाँ पर एक सेंटेंस दिया है, अगर मुझे उससे यह बात करनी भी पड़ी तो करूँगा। अगर मुझे उससे यह बात करनी भी पड़ी तो करूँगा। दोस्तों इसका इंग्लिश में ट्रांसलेशन आपको करना है और कमेंट बॉक्स में लिखना है। मैं देखूंगा कि आपको आज का phrase समझ में आया या नहीं। ओके दोस्तों, तो आज के लिए इतना ही। और अगर अभी तक आपने मेरे channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, ताकि इसी तरह के phrase आप सीखते रहें। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।